आपको एक बार फिर से कांग्रेस दफ्तर लिए चलते हैं। चित्रा, देखिए, कांग्रेस पार्टी और उसके लिए एक बहुत बड़ी खलबली का ये सबब बन गया है। राहुल गांधी कह रहे हैं मैं देश की आवाज बुलंद करने के लिए हर कीमत चुकाने को तैयार हूं, लेकिन सच्चाई यह है कि बीते दिन के फैसले के बाद अभी तक वो लीगल डिस्कोर्स क्या लेना है उस पर आगे नहीं बढ़े हैं। लेकिन यहां पर जैसा कि कांग्रेस आरोप लगा रही है, बिजली की तेजी से काम हुआ, सदस्यता रद्द कर दी गई।
आ, बिल्कुल, देखिए मैं सबसे पहले जानकारी दे दूं, यहाँ पर कांग्रेस पार्टी के दफ्तर में बैठक बस शुरू ही होने जा रही है। यहाँ पर सबसे पहले कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे पहुंचते हैं, उसके बाद प्रियंका गांधी आती हैं। उनके आने के साथ ही गांधी तुम संघर्ष करो हम तुम्हारे साथ हैं, कार्यकर्ता ये नारे लगाते हैं। उसके बाद सोनिया गांधी यहाँ पर पहुंचती हैं, पी चिदम्बरम पूर्व वित्त मंत्री इस वक्त पहुंच चुके हैं और अब इंतजार किया जा रहा है राहुल गांधी का। लेकिन आखिर इतनी ज्यादा देरी क्यों की गई कांग्रेस पार्टी की ओर से, क्योंकि अगर वो ऊपरी अदालतों का दरवाजा खटखटाते तो हो सकता है उनके लिए दिन में ही राहत की खबर आ जाती। लेकिन कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब तो कांग्रेस पार्टी को ही देना होगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि दो, जो 2023 में कोर्ट से अयोग्य ठहराए जाते हैं, 2024 में वो नरेंद्र मोदी के सामने अपनी योग्यता को कैसे साबित करेंगे। अब कांग्रेस पार्टी नए सिरे से पूरे जोश के साथ अपने नेता को बचाने के लिए आगे बढ़ेगी, उसी की स्ट्रैटेजी यहां पर तैयार की जा रही है, क्योंकि सोनिया गांधी खुद यहां पर पहुंच चुकी हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ये बैठक कितनी ज्यादा महत्वपूर्ण कांग्रेस पार्टी के लिए होने जा रही है। बड़े बड़े नेता यहाँ पर, जो कार्यकर्ता है, नेता सभी की यहाँ पर मौजूदगी है। तमाम लीगल एक्सपर्ट को भी बुलाया गया है और अब इंतजार किया जा रहा है राहुल गांधी का। माना यही जा रहा है अंबिका सोनी इस गाड़ी में है मेरे पीछे, जो अब पहुंचने वाली है इस मीटिंग के लिए। बस कुछ ही देर में यहाँ पर राहुल गांधी भी पहुंचेंगे। उसके बाद नए सिरे से तैयारी की जाएगी कि आखिर ऊपरी अदालतों के जरिए कैसे राहुल गांधी को राहत दिलाई जाए और इसके साथ ही तमाम जो लीगल एक्सपर्ट है उनसे भी बातचीत की जाएगी।
ठीक है, ठीक है, बिल्कुल, मैं लौट रही हूं आपके पास, मैं लौट रही हूं।
फिलहाल अंजना, इंतजार किया जा रहा है राहुल गांधी का, कुछ ही देर में वो पहुंचेंगे यहाँ पर।
मौसमी, राहुल गांधी अभी नहीं आए हैं, मतलब वहां पर सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, अन्य नेता पहुंचे हैं। अभिषेक मनु सिंघवी ने आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो मौसमी उन्होंने सीधे सीधे कोर्ट की जो प्रक्रिया रही है इस पूरे मामले की मानहानि केस की सुनवाई में, उन्होंने कहा कि प्रिलिमिनरी इंक्वायरी जो होनी चाहिए थी वो नहीं हुई। तो क्या कांग्रेस पार्टी सीधा उस फैसले को, उस प्रोसीडिंग्स को ही चैलेंज करने का मन बना रही है, ऐसा उनकी बातों से लगा?
देखिए अंजना, कहीं ना कहीं अब जो बंद बंद कमरों में चर्चा हो रही है कि क्या कानूनी तौर पर कांग्रेस कमजोर पड़ी, क्या कानूनी पेचीदगियां समझने में कमजोर पड़ी, क्या कांग्रेस को पहले रिएक्ट करना चाहिए था या पहले एक्ट करना चाहिए था। हालांकि अभिषेक मनु सिंघवी इस बात को बार बार दोहरा रहे हैं। उन्होंने कल भी कहा था कि सरकार कुछ भी कर सकती है और स्पीकर कुछ भी कर सकते हैं, और जो कानूनी विशेषज्ञ हैं वो ये मान रहे थे आप कन्विक्टेड हैं, मतलब कि आप डिस्क्वालीफाई होंगे। वो तलवार कभी नहीं लटक रही थी, वो तो पक्का था। तो फिर आखिर कांग्रेस ने पहले एक्ट क्यों नहीं किया? और अब कांग्रेस को ये लग रहा है, दिक्कत इस बात की है कि अगर अगर ये मामला सिर्फ एक महीने की सदस्यता रद्द या लोकसभा चुनाव के पहले तक की सदस्यता या संसद के बाहर रहने की बात होती तो बात और होती, लेकिन मामला इस बात पे अटक गया है कि छह साल तक अगर राहुल गांधी सियासत से बतौर सांसद नहीं बन पाते हैं, इलेक्शन नहीं लड़ पाते हैं, तो फिर कौन कांग्रेस की नैया को कौन संभालेगा? क्या ये कांग्रेस के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक नहीं है, झटका नहीं है? इस बात पर आज विश्लेषण यहाँ पे होगा और जाहिर तौर पे तैयारी इलेक्शन कमीशन में भी हो रही है Wayanad के चुनाव की, उसमें भी चर्चा होगी कि राहुल गांधी नहीं सही तो और कौन? क्या प्रियंका गांधी वाड्रा का नाम सामने आएगा? कयासबाजी तेज हो गई है कि क्या प्रियंका गांधी वाड्रा का नाम कांग्रेस पार्टी Wayanad से चुनाव के लिए जो है देगी, पर अभी ये कयासबाजी है, इसमें कोई पुष्टि नहीं है, पर जरूर जो है चर्चा जोरों से हो रही है।
मौसमी।